हेलो एवरीवन, आज हम लेके आए हैं बायोकेमिस्ट्री का ही नया टॉपिक जिसको हम कहेंगे Hemiketal और Hemiacetal रिएक्शंस क्या होती है। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था बिल्कुल बेसिक ऑफ बायोकेमिस्ट्री, जिसमें हमने carbohydrates क्या होते हैं ये देखा था, ग्लूकोज क्या होता है, बेसिकली ग्लूकोज और फ्रुक्टोज में डिफरेंसेस क्या होते हैं वो स्टडी किया था। आज का वीडियो बेस्ड होगा उसी, आपको बेसिक स्ट्रक्चर ग्लूकोज और फ्रुक्टोज की पता होना चाहिए, उसी ग्लूकोज और फ्रुक्टोज की स्ट्रक्चर जिसे हमने रिप्रेजेंट किया है ये कभी भी लीनियर फॉर्म में स्टेबल नहीं होती है, जिसे हमने क्या कहा था, फिशर प्रोजेक्शन। ये क्या है आपका बेसिकली फिशर प्रोजेक्शन। ये फिशर प्रोजेक्शन के फॉर्म में है जो स्टेबल नहीं रहती है। ग्लूकोज और फ्रुक्टोज अपने आप को सॉल्यूशन में स्टेबल करने के लिए साइक्लिक कंडीशन में, साइक्लिक के स्ट्रक्चर में कन्वर्ट कर लेते हैं। वो साइक्लिक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन कैसे होगा, आज हम उसी की स्टडी करेंगे। चलिए सबसे पहले कुछ बेसिक पॉइंट्स जो हमें हमेशा ध्यान रहना चाहिए, जिसमें स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन हो सकता है। फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, इन्हें डी ग्लूकोज और डी कोई भी कार्बोहाइड्रेट हो, किसको डी और एल कार्बोहाइड्रेट कहा जाएगा। डी और एल, कैपिटल डी और स्मॉल कैपिटल एल की बात की जा रही है। कैपिटल डी इट मीन्स हमेशा ध्यान रखेंगे लोवेस्ट कायरल कार्बन पर, ध्यान से सुनिए, लोवेस्ट कायरल कार्बन पर जब हाइड्रोक्सिल ग्रुप की पोजीशन राइट हैंड साइड होगी तब वो ग्लूकोज कहलाएगा डी ग्लूकोज। लोवेस्ट, लोवेस्ट किस पे, लोवेस्ट कार्बन कायरल कार्बन पर जब हाइड्रोक्सिल ग्रुप की पोजीशन राइट हैंड साइड होगी तब वो ग्लूकोज क्या कहलाएगा, डी ग्लूकोज। और जब लोवेस्ट कायरल कार्बन पर हाइड्रोक्सिल ग्रुप की पोजीशन क्या होगी, लेफ्ट हैंड साइड होगी, तब वो कायरल क्या कहलाएगा बेसिकली एल ग्लूकोज या आपका एल कार्बोहाइड्रेट। कैपिटल डी और कैपिटल एल ये एक दूसरे के क्या होते हैं, एनेंशियोमर्स। क्या होते हैं बेसिकली एनेंशियोमर्स। आई होप आपको क्लियर होगा। हमेशा लोवेस्ट मतलब फिफ्थ नंबर का कायरल कार्बन, जो फिफ्थ नंबर का कायरल कार्बन है। कायरल कार्बन के लिस्ट में सबसे नीचे वाला कायरल कार्बन की पोजीशन पे ध्यान रखेगा, जब राइट हैंड साइड होगा तब वो क्या कहलाएगा, डी ग्लूकोज, और जब लेफ्ट हैंड साइड होगा तो वो क्या कहलाएगा, एल ग्लूकोज। ठीक है, ये बेसिक स्ट्रक्चर्स हैं जो हमें ध्यान रखना है। तो डी और एल क्या होता है, आप लोगों को कंफ्यूजन होगा कि स्मॉल डी और स्मॉल एल भी तो होते हैं, तो वो क्या होते हैं, तो स्मॉल डी और स्मॉल एल रिप्रेजेंट करते हैं डेक्स्ट्रो रोटेटरी और लीवो रोटेटरी को। डेक्स्ट्रो रोटेटरी, स्मॉल डी और स्मॉल एल का मतलब क्या है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी डेक्स्ट्रो रोटेटरी और लीवो रोटेटरी। लीवो रोटेटरी और डेक्स्ट्रो रोटेटरी का मतलब क्या होता है? वो शुगर सॉल्यूशन जो प्लेन पोलराइज्ड लाइट को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर दे, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। जो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाएगा वो क्या कहलाएगा? डेक्स्ट्रो रोटेटरी सॉल्यूशन। और जो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाएगा वो क्या कहलाएगा? लीवो रोटेटरी सॉल्यूशन या लीवो रोटेटरी शुगर। तो बहुत ध्यान से समझिएगा, टू द पॉइंट वीडियो है आपका। जो कैपिटल डी और स्मॉल एल, कैपिटल डी और कैपिटल एल का मतलब क्या होता है कि OH की पोजीशन किस साइड है, लोवेस्ट कायरल कार्बन पर OH की पोजीशन किस साइड है, वो कैपिटल डी और कैपिटल एल बताएँगे। स्मॉल डी और स्मॉल एल क्या रिप्रेजेंट करेंगे? डेक्स्ट्रो रोटेटरी और लीवो रोटेटरी, कि वो sugar solution plane polarised light को डेक्स्ट्रो रोटेटरी डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है या क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है, इसको प्लस से भी डिनोट किया जा सकता है। ठीक है, लीवो रोटेटरी मतलब वो शुगर सॉल्यूशन जो प्लेन पोलराइज्ड लाइट को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगा, जिसे माइनस से रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, तो ये कुछ, कुछ बेसिक कंसेप्ट थे जो आप, आपको क्लियर होने चाहिए। अब बात करते हैं कि इसकी साइक्लिक स्ट्रक्चर कैसे बनेगी, कैसे कोई भी शुगर साइक्लिक फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। तो साइक्लिक फॉर्म में कन्वर्ट हो रही है मतलब ध्यान रखिएगा दोनों शुगर का जो फंक्शनल ग्रुप है, functional group it means aldehydic group, glucose के केस में जब एल्डिहाइडिक ग्रुप अपने ही स्ट्रक्चर के हाइड्रोक्सिल ग्रुप के साथ रिएक्ट करेगा, फिफ्थ पोजीशन पे जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है उसके साथ रिएक्ट करके साइक्लिक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन कर लेगा। सेम ऐसे ही फ्रुक्टोज के केस में कीटोन ग्रुप फिफ्थ या सिक्स कीटोन के साथ ऐसा है वो फिफ्थ के साथ भी, के हाइड्रोक्सिल ग्रुप के साथ भी रिएक्शन कर सकता है और सिक्स्थ कार्बन के हाइड्रोक्सिल ग्रुप के साथ भी रिएक्शन कर सकता है। फिफ्थ या सिक्स्थ कार्बन के हाइड्रोक्सिल ग्रुप के साथ रिएक्शन करेगा और जो साइक्लिक स्ट्रक्चर्स बनेगी वो क्या होगी, उसकी फ्रुक्टोज साइक्लिक फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। कैसे होगा, कैसे कन्वर्ट होगा, कैसे एल्डिहाइड और अल्कोहल की रिएक्शंस होती है और एल्डिहाइड और अल्कोहल की रिएक्शन से Hemiacetal और Hemiketal का फॉर्मेशन होता है। मतलब सिंपल सी बात है, ध्यान से समझिएगा, जब भी कोई एल्डिहाइड अल्कोहल से रिएक्ट करेगा, जब भी किसी एल्डिहाइड और एल्डिहाइड और ketone can react with alcohol in one is to one ratio, किसके रेशो में? एल्डिहाइड और कीटोन, सपोज ये आर C double bond O H aldehydic group जब किसी अल्कोहलिक ग्रुप से रिएक्ट करेगा R O H one is to one के रेशो में, तब किसका फॉर्मेशन होगा? ध्यान से समझिएगा, इसको आर वन रिप्रेजेंट कर देते हैं। आर सी एच जो डबल बॉन्ड था वो सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगा और ओ आर वन एक एल्कोक्सी ग्रुप जुड़ जाता है या ईथर का फॉर्मेशन हो जाता है। और ये नीचे क्या आ जाएगा? अब इसके रिमेनिंग पार्ट क्या बच रहा है आपका? आर हो गया, एच हो गया, सी हो गया, ओ आर वन हो गया और क्या होगा? ओ एच। तो ये स्ट्रक्चर कहलाएगी Hemiacetal. ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। Hemiacetal, Hemiacetal मतलब एल्डिहाइड की अल्कोहल के साथ reaction one is to one के रेशो में रिएक्शन चलेगी और किसका फॉर्मेशन हो जाएगा? एक इंटरमीडिएट कंपाउंड का फॉर्मेशन होगा जिसको क्या कहा जाएगा? Hemiacetal. ये Hemiacetal कंप्लीटली एसिटल में कन्वर्ट हो सकता है जब इसको वापस से किससे रिएक्ट किया जाएगा? एल्कोहल से, are to O H से रिएक्ट किया जाएगा। तो ये जो ओ एच है ये भी किसमें? एल्कोक्सी ग्रुप में कन्वर्ट हो जाएगा, ओ आर टू में कन्वर्ट हो जाएगा। तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? एसिटल में। लेकिन हमें Hemiacetal ध्यान रखना है। O R one R O R two, ये क्या है इसका बेसिकली एसिटल फॉर्म। तो ये हमें पता पड़ गया कि ठीक है, अब हमें ध्यान हो गया कि एल्डिहाइड की जब अल्कोहल से रिएक्शन होगी तब एसिटल बनेगा, और जब कीटोन की, कीटोन में क्या डिफरेंस होगा? एच ना होते हुए वहां क्या, क्या होगा? आर। ठीक है, जब कीटोन के अल्कोहल से रिएक्शन होगी, जब कीटोन अल्कोहल से रिएक्शन करेगा तब इनमें क्या डिफरेंसेस आएंगे? बेसिकली एच की जगह क्या आ जाएगा? आर। ठीक है, एच की जगह क्या आ गया? Same structure as it is, but ये क्या होगा? Hemiketal. Hemiketal क्यों? क्योंकि यहां पर कीटोन इन्वॉल्व है। कीटोन, कीटोन है तो क्या बना? Hemiketal. वापिस से अल्कोहल से रिएक्शन कराएंगे तो नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा? ओ आर टू, यहाँ पर क्या हो जाएगा इसका? सारे के सारे क्या होंगे इसके एल्डिहाइडिक ग्रुप प्रेजेंट, सॉरी इसके आर ग्रुप प्रेजेंट्स होंगे। तो ये क्या होगा आपकी स्ट्रक्चर, कंप्लीट कीटल स्ट्रक्चर। ये क्यों पढ़ा हमने? क्योंकि हमें पता था कि ग्लूकोज के पास फंक्शनल ग्रुप एल्डिहाइड है और फ्रुक्टोज के पास फंक्शनल ग्रुप कीटोन है। कीटोन जब, जब एल्डिहाइड अल्कोहल से रिएक्ट करेगा तो Hemiacetal बनेगा, और जब कीटोन अल्कोहल से रिएक्ट करेगा तो Hemiketal बनेगा। ठीक है, अब कैसे साइक्लिक स्ट्रक्चर बनती है वो देख लेते हैं हम। ध्यान से समझिएगा, कहीं पर भी डाउट हो तो आप बिल्कुल कमेंट करके पूछ सकते हैं।
ग्लूकोज की मैं बनाती हूँ, फ्रुक्टोज की आप ट्राई कीजिए, जहां पर भी आपको डाउट हो आप प्लीज कमेंट करके पूछ सकते हैं। C double one O H C O H H C O H H C O H H C one two three four five H O H. ये कौन सा ग्लूकोज है? D glucose. क्यों? क्योंकि लोवेस्ट कायरल कार्बन पे, ध्यान रखिएगा ज्यादातर ग्लूकोज डी के फॉर्म में ही, ज्यादातर कार्बोहाइड्रेट डी के फॉर्म में ही रहते हैं। अब इसका डी वाला जो एल्कोहलिक ग्रुप है वो किससे रिएक्ट करेगा? एल्डिहाइड से, एल्डिहाइड से रिएक्ट करेगा। अब होगा क्या स्ट्रक्चर में, होगा क्या? ये सी सी एच ओ एच बच जाएगा, H O H C C O H H H O H C H O H C C H two O H H. हम यहाँ पे वो ओ बॉन्ड के साथ फॉर्मेशन करेगा और ये स्ट्रक्चर का फॉर्म होगा, ये स्ट्रक्चर बनेगी। इसको क्या कहा जाएगा आपको? ग्लूकोपायरानोज। ग्लूकोपायरानोज के स्ट्रक्चर बनी बेसिकली। तो ये क्या है, इस फॉर्म में ग्लूकोज स्टेबल स्ट्रक्चर के फॉर्म में रहता है, ठीक है। इस फॉर्म में ग्लूकोज किस में रहेगा? स्टेबल स्ट्रक्चर के फॉर्म में। ये मैंने ग्लूकोज के साथ बनाया है, कैसे रिंग फॉर्म में कन्वर्ट होगा, किसकी स्ट्रक्चर होगी? ये एल्डिहाइड की रिएक्शन किसके साथ होगी? अल्कोहल के साथ। तो किसका फॉर्मेशन होगा? इसको बोले जाएंगे, बोलेंगे हावर्थ प्रोजेक्शन, हावर्थ प्रोजेक्शन। तो इस फॉर्म में ज्यादातर कार्बोहाइड्रेट साइक्लिक फॉर्म में ही ज्यादातर कार्बोहाइड्रेट क्या होते हैं, स्टेबल फॉर्म में होंगे। तो ये था ग्लूकोज की स्ट्रक्चर, फ्रुक्टोज के फॉर्म कैसे बनेगा वो आप मुझे ड्रॉ करके बताइए, ठीक है। I hope ये वीडियो आपके स्टडी के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। हमारा आने वाला वीडियो बेस्ड होगा एपिमर्स और एनोमर्स पे। चलिए, यदि ये वीडियो आपके स्टडी के हेल्पफुल है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। Thank you.